नमस्ते, आज मैं Dr Ankur Bajaj आपको बताऊंगा 40% rule of vitamin D. आखिर क्या है ये 40% rule of vitamin D? अगर आप एक बार इसको सुन लेंगे तो जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि मैंने भी ये जब मैं एमबीबीएस पढ़ रहा था आज से 15 साल पहले, तब मेरे टीचर ने पढ़ाया था इसे 40% rule of vitamin D. और उसके बाद मैंने एमएस, एमसीएच कभी भी किया, आज तक कभी भी ये रूल नहीं भूला। ये रूल बताता है कि हमारे में vitamin d ki kami ना आए, इसलिए हमें कैसे धूप में बैठना चाहिए। ये इतना कैची है कि आपको हमेशा याद रहेगा। 40% rule of vitamin D कहता है कि अगर आप एक साल में 40 डेज धूप में बैठते हैं 40 मिनट्स के लिए और कम से कम 40% part of the body expose to sunlight रहे, तो आप में कभी भी vitamin d ki kami नहीं आएगी। एक बात मैं इसमें और जोड़ूंगा, जब भी हम धूप में बैठे तो ये ना सोचे अगर हम डायरेक्ट सनलाइट में नहीं है, यानी कि मतलब कोई कांच लगा है, कांच के अंदर बैठे, जैसे लोग गाड़ी के अंदर बैठे हैं, धूप आ रही है, तो वो आपका vitamin d level कभी भी सिंथेसाइज नहीं होगा। तो सिंथेसाइज करने के लिए vitamin d आपको डायरेक्ट सनलाइट चाहिए। इवन हमारे हिंदुस्तान में काफ़ी लोगों में vitamin d ki kami है, क्योंकि हमने ये 40% रूल अपनाना छोड़ दिया है। तो तो कृपया करके ये 40% रूल खुद भी समझिए और अपने साथ अगल बगल अपने घर वाले रिश्तेदार सबको बताइए 40% रूल, ताकि आगे जाके हमारे किसी भी संबंधी में साथ वालों में vitamin d ki kami ना हो, क्योंकि vitamin d एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है जो हमारी बॉडी में बहुत इम्यूनिटी से लेके बोन्स को स्ट्रॉन्ग करके बहुत सी चीज़ें कंट्रोल करता है, बच्चों की ग्रोथ कंट्रोल करता है, और कोरोना वायरस में भी vitamin d का रोल बहुत अच्छा है हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। तो कृपया अपनी vitamin d बढ़ाइए, डायरेक्ट सनलाइट में बैठिए, और अगर vitamin d से रिलेटेड या कोई और चीज़ के रिलेटेड आपको कुछ पता करना हो तो प्लीज़ कमेंट करिए, ताकि मैं आपको सही और सटीक जानकारी देता रहूं। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, जागरूक रहिए, स्टे हेल्दी, स्टे सेफ। नमस्ते।